डॉन ग्रीट किया गया उससे पर गुलान नवी आजाद साहब को आप सुन रहे थे आपको वता दे बैठक के भीतर क्या कुछ हुआ है उसकी एक एक डीटेल्स हम आपको देने वाले हैं रवेंद्र रहना अध्यक्ष जम्मु कश्मीर भारती जिंदा पाटी के इस वक्त हमारे साथ लाइक जूट चुके हैं बहुत स्वागत है रवेंद्र जी आपका आज तक पर और मेरा पहला सवाल यही आप से एक एक करके बताईए कि आज की इस मीटिंग में क्या हुआ सबसे बड़ा मुद्दा जो इलेक्शन का था उस पर पीम की ओर से एचम की ओर से क्या आजश्वासन आप लोगों को दिया गया है जम्मू कश्मीर के संदर्व में मानिय प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी साहब ने जो सरवदलिये बैठक नई दिल्ली में बुलाई थी उसमें जम्मू कश्मीर के तमाम सभी बड़े नेताओं ने भाग लिया मानिये प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी साहब ने कहा कि जम्मू कश्मीर देश के 135 करोड हिंदुस्तानियों के दिल में बसता है मानिये प्रधान मंत्री जी ने कहा कि जम्मू कश्मीर उनके अपने घर के जैसा है जम्मू कश्मीर का प्रतेक व्यक्ति प्रधान मंत्री जी ने कहा कि मेरे परिवार के सद्ध से के जैसा है प्रधान मंत्री जी ने कई वर्षों तक जम्मू कश्मीर के अंदर कारे किया और प्रधान मंत्री जी ने जम्मू कश्मीर के सभी नेताओं को यह विश्वास दिलाया है कि जम्मू कश्मीर की भलाई के लिए जम्मू कश्मीर के नोजवानों के उज्वल भविश्य के लिए एक सशक्त जम्मू कश्मीर के लिए वो हर वह कारे करेंगे जो करना आती अव शक है मानिय प्रधान मंत्री जी ने सभी वरिष्ट नेताओं को यह अहवान किया है कि सब को मिलकर जम्मू कश्मीर की मजबूती के लिए कारे करना चाहिए मानिय प्रधान मंत्री जी ने सभी नेताओं से यह निवेदन किया अहवान किया कि हम सब को एक भारत स्रेश्ट भारत के संकल्ब को हमेशा आपने मन में रख के कारे करना चाहिए और हमको राष्ट हित में और जम्मू कश्मीर की जनता के हित के लिए सभी वह कारे करना चाहिए जो अतियवशक है प्रदान मंत्री जी ने अपनी तरफ से जम्मू कश्मीर के सभी ने गुढ़ाल ता के साथ हैं उनने कहा कि वो खुले मनसे और बड़े मनसे कारेख करते हैं और जम्मू कश्मीर की बहलाई के लिए जम्मू कश्मीर की जनता के लिए सब के होगी हुआ रविंद्र रहना जी अब मैं शुरुवात से आप से जाना चाहूंगी चुंकि आप बड़ा चहरा जमू कश्मीर का और यकीनन पूरा देश इस वक्त आपको सुनना चाहेगा सबसे पहले मीटिंग के लिए तीन बजे आप लोग पहुँचे किस तरह से शुरुवात हुई कहा ये जा रहा है कि सबसे पहला रंबर फारुक अब्दुल्ला के बोलने का था हमारे देश को जो लोग आपको सुन रहे हैं उनको विस्तार से बताईए जम्मू कश्मीर के लगभग सभी नेता उन्हें जो बैठक में भाग ले रहे थे उन्होंने मानिये प्रधान मंत्री जी के समकष्ष सर्वदलिय बैठक में अपना पक्श रखा अपनी बात रखी और प्रधान बंत्री जी ने जम्मू कश्मीर के सब भी चौदा झो वरिष्ट नेता थे उन्हों सबकी बात सुनी और बड़े मंसे प्रधान मंत्री जी ने और खुले के जैसा है मैंने कई वर्षू तक जम्मू कश्मीर के अंदर संगठनत आत्मक कारे किया है और जम्मू कश्मीर का प्रतेक बच्चा-बच्चा प्रधान मंत्री जी ने कहा कि मेरे परिवार के सद्सके जैसा है यह हम सब के लिए बहुत बड़ी बात है और प्रधान मंत्री जी ने साथ साथ ये कहा कि उज्वल जम्मू कश्मीर के लिए वहर एक वो कदम उठाएंगे जो उठाना अतिय अवश्क है सभी नेताओं ने अपना-पना पक्ष रखा सभी नेताओं ने अलग-अलग प्लिटिकल पार्टीज ने सब ने अपना-पना विश ने अचा नहीं आई तो मानिये प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी जी ने सबसे पहले जम्मू कश्मीर की जन्ता को अपने सीने से लगाया और दुख कश्टू से बाहर निकाला हम सब को याद है जब 2014 में जम्मू कश्मीर डूब रहा था दीपा वाले दिन मानिये प्रधान हों रिंग रोड्स हों मेडिकल कॉलजीज हों बड़े बड़े हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट हों पंचाइती राज सिस्टम आज पांच सरपांच बीडी सी और डीडी सी जिला परिशद का गठन मानिये प्रधान मंत्री जी ने किया आज जम्मू कश्मीर के अंदर पस् की बुलंद आवाज हैं आज जो पियो जेके के पाकिस्तान के कबजे वाले जम्मू कश्मीर से विस्थापित रफू जी जो कश्मीरी पंडित समाज है और कश्मीर से जो सिख समाज 1990 के दोर में विस्थापित होके आया उनका दुख तकलीफ दर्द अगर किसी ने समझा त जम्मू कश्मीर की बेटियों का दुख तकलीफ अगर किसी ने समझी तो प्रधान मंत्री मोदी जी ने समझी आज 108 केंद्रिये कानून जो पहले जम्मू कश्मीर में लागू नहीं होते थे जिसमें राइट टू एजूकेशन एक्ट, फूड स्क्यूरिटी एक्ट, नेश नेशनल कमीशन फर वुमें, नेशनल कमीशन फर एस्टी जैसे महत्वपूर्ण कानून आज जम्मू कश्मीर के अंदर भी लागू कर दिये गए, सब ने माननी ये प्रधान मंत्री जी का हृदे से धन्यवाद किया, आभार व्यक्त किया, जो प्रधान मंत्री जी ने लग इस वज़े से उनकी ओर से खुदी ये कहा गया कि हमारे और आपके बीच में गिले शिक्वे होते रहेंगे, लेकिन जम्मू कश्मीर को आगे बढ़ाने के लिए हम पूरी तरह से प्रतिबद्ध हैं, हम और आप एक परिवार की तरह से हैं, प्रधान मंत्री ने इस बात का भी जिक्र किया, अब आगे बढ़ते हैं मेरा ये सवाल है, देखें पाकिस्तान का जिक्र पहले ही कश्मीर में महबुबा मुफ्ती के ओर से किया गया था, तो अब हमारे दर्शकों को ये भी बताइए कि क्या इस बैठक में कहीं भी, क्योंकि मेरी जो जानकारी मिली है, प कुछ भी कहा गया है, रेवन्द रुनाइनंद जीब Ratat- ुच्र ?' माननीये पृधान मंतरी जी ने कहा कि जब जम्मू कश्मीर में कहीं भी, कोई गवली चलती है तो प्रधान मंतरी जी ने कहा, मुझे तकलीव होती है, जम्मू कश्मीर के अंदर अगर किसी की भी, हमारे किसी नागरिक की लहू की एक बूंद भी अगर जमीन पर गिरती है तो एक सो पेटीस करोड हिंदुस्तानियों को तकलीव होती है जमू कश्मीर के बच्चे जमू कश्मीर के नोजवान यह हमारे नोजवान हैं हमारे बच्चे हैं हमारे परिवार के लोग हैं और मानिय प्रदानमंत्री जी ने सब नेताउं से यह निवेधन किया कि हम सब को मिलकर एक जुट हो कर पूरी इमांदारी के साथ integrity के साथ हमको जम्मू कश्मीर के लोगों की सेवा करनी है बिल्कुल हम जनता के प्रतिनी दिये हैं जनता के प्रति आकाउंट्यबल हैं हमने जनता की भल योगूं की समस्याओं का समाधान करें जो काम आपको करना है यो इस बारे क्या अश्वासत मिला है प्रधान मंत्री के उर से कोई समझोता नहीं होगा मानिये प्रधान मंत्री जी ने कहा कि बहुत जल्द डी लिमिटेशन कमीशन जैसे ही उन्सकी रिपोर्ट सब्मिट हो जाएगी जम्मू कश्मीर के अंदर अभी परिसीमन का कारे चल रहा है परिसीमन आयोग अपनी रिपोर्ट सब्मिट करेगा और जैसे ही परिसीमन आयोग अपनी रिपोर्ट सब्मिट करेगा विधान सवा सीटूं का गठन हो जाएगा तो जम्मू कश्मीर में उसके तुरंद बाद विधान सवा के चुनाव होंगे रवेंदर जी में जाओंगे हमारे साथा बने रहे बड़ा आश्वासन दिया गया है जमुकश्मीर के नेताओं को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ओर से और साथी सभी दलों के साथ आगे बढ़ने के बाद पिया मोदी के ओर से कही गई